अम्भूर्बुवाहश्वाह तत्सवितुर्वारेन्यां बर्गोदेवश्यदीमाहि धियोयोनाः प्रचूदयाः अखंड मंडलाकारं व्याप्तम्येन चराचरं तत्पदंदर्षितम्येन तष्मै स्री गुरुवे नमः मात्रिवत लाल इत्रेच पित्रिवत मार्ग दर्शिका नमस्तु गुरुषत्ताय स्रद्धा प्रज्याः उताचया स्रद्धा प्रज्या उताचया भां गुरुदेवो देवाय नमः आवायामी स्थापयामी द्यायामी ततो नमस्कारं करोंी गंदाक्षतं पुष्पं धूपं देतं नहिवेद्याम शामर पयामी आव गुरु गितार गुरु महिमाना पांचमा मनकामा जैये त्या पहला एक गुरु अंदनागित् नथी मारी नई आने जड तो किनारो गुरु दोडितावो करूना नशाजर प्रभु तारा नामे तर्या छेह जारो तारो मने प्रभु उच्छूत मारो नथी मारी नई आने जड तो किनारो गुरु गुरु दोडितावो करूना नशाजर नखी मार मन मा तनी कविकारो तामे छोत्र क्रिष्ण हो शुदा मात मारो व्याथा मार मन नी हवे तो पिछानो गुरु दोडियाओ करूना नशाजर नथी मारी नई आने जड तो किनारो गुरु दोडियाओ करूना नशाजर जगत छोने रूठे प्रभूतो ना रूठे भावो भावना बंदन करून तूटे हरी हाथ जालीने मुझने युगारो गुरु दोडियाओ करूना नशाजर नथी मारी नई आने जड तो किनारो गुरु दोडियाओ करूना नशाजर अरज मारी वाला नदेशो नकारी शदाराख जो प्रभू कुपात मारी ओचो बेंदू तमे दया साजर गुरु दोडियाओ करूना नशाजर नथी मारी नई आने जड तो किनारो गुरु दोडियाओ करूना नशाजर गुरु दोडियाओ करूना नशाजर शद गुरु भद्वान की आओ गुरु गीता म्रतमा आज पांचमों मनकों आपणे जोईशो गुरु चारण और रज नुम्हत्व गुरु गीताना महमंत्र साधकोन डगलेन पगले मार्गदर्शन आपतारई साधनानी सुगम, शारण, सहद, विद्योब जणावेच साधकोने एक गुहिय तत्वनों बोधकर आवेच कितमे शा माटे ज्यात्या भटकी रहाच शा माटे व्यर्थ परेशान थही रहाच परमकुरु पाडु शदगुरु ना रहेता तमारे कोईपन प्रकारे भटकवानी व्रत्ति राखवानी अथ्वातो परेशान के दुखी थवानी जरूर न थी सदगुरु प्रत्यनु भाव भर्यो शमर्पन बदा भाव रगोनी अचुक दवाच शमर्पन करीतो जुओ ए तमाम रगोनी दवाच समस्याओ भवतिक होए क्या आध्याक्मिक लवकी को होए क्या लवकी को होए गुरु चर्णों मा दरेकने माटे समाधान समायला छे गुरु चर्णों नी कुरुपा थी गुरु भक्त साधकने साधनानो परम प्राप्य अनायासेज शुलब थई जायेचे गुरु चर्णों ना सेवन थी अयात्मा ब्रह्मना दूरलब्ब बोधने शुगमताथी पामी सकाएचे भगवान सदाशिव गुरु बक्ति वीशे वधोमा जणावता आदिमाता पार्वतिने कहेचे गुरु पादाम्बु जिस्मृत्वा जलम सीरशी धारयत सर्व तिर्था वगाहस्य संप्राप नोती फलम नरा केटली अध्भूत वाद करीचे सदगुरुना तिरणोनु श्मर्ण करता रही जडने माथाव उपर नाख्वा थी मनुष्यने बदाज तिर्थोना स्नाननु फड़ प्राप्त थाएचे आगण बताविव छे शोशकं पाप पंकस्य दीपनम ज्यान तेज साम गुरु पादोधकं सम्यक संसारा वर्णतारकं स्तरी गुरु कुरुपानु जड गुरु चर्णोनु जड पापना कादवने शुकावनारू तथा ज्ञान तेजना दीपकने प्रकाशित करनारू छे प्रदित करनारू आगण भगवान महादेश सदासिव माँ पार्वत्तिन जणावे छे अज्यान मुलहरणं जन्म कर्म निवारणं ज्यान वैराग्य सिद्रर्थम गुरु पादोधकं तिबे गुरु चर्णोनु जड पिवाथी अंतर भूमीमा उन्डान पुर्वक मूड करी गएरू अग महावरुक्ष मुड माथी उखडी जायेची अने जन्म कर्म ना बंदन नु निवारण थायेची गुरु चर्णा मृत्ना पांथी साधकने वैराग्यनी गिन्यानी सिद्धी सहज पने थे जायेची भगवान बोडावनातिना मुखेती उच्चारित आ महामंत्र उंडा आ आनु स्त्रावन तथा आनु स्त्रावनाने पठन संभव छे के सामान्य जनोंने कैक अतिशय योक्ति जेवु लागे परंतु जे साधक आना उपर मनन आने निदिध्यास तेमने आ महामंत्र माँची सत्य आने दैवी नियमना प्रकाशित किरणो फुटता आनु बवास्प आनु बुतिनी क्षणों मा तमने एवु लागशे के जाने काई आ मंत्र माँचे जे काई आ मंत्र माँचे ते तो मात्र संक्षेप छे यथार्च तो कैक बिजे पन अधिक विश्त्रूतन विराज चे आने सुष्पस्त रिष्थी समझवा माटे अपंक्तियों मा एक गु आ सत्य गटना स्री अर्विंदास्त्रम पोंडे चरीना स्रेष्थ साधक गंगा धरणनी बाबतमाचे अजो थोड़ा कंजी वर्षो पहला तेव पोताना पार्थिव देह छोडिने पोताना सद्गुरू ना चरणों मा विलिम थयाचे वाक्चितना क्रम्मा तेमने पोतान साधना मैं जीवन नुरहस्य जनावता कहयों के स्रेष्थ स्योगम परन्तु सर्वाधिक फड़दाईम तेमज प्रभाव उत्पन करनारी साधना पोताना सद्गुरू ना चरणों नु चिंतन अने ध्यान चे तेमने वधू जनावियों के जारे अर्विंद आस्रम मा आव तो शमय मारी उमर भक्त 17 वर्ष नी जती बढ़े उ गणयों पंड काई खास ना हतो सामा ने तामील भास आबोल्ली सकतो हतो जे शमयी ते ओ पोतानों अनुभाव जनावि रया हता ते समय तेमनी उमर लगबग 18 वर्ष नी अती पोताना जीवन विसे जनावता तेमने कहério के स्री अर्विन नेव पहली वार मड़ेव त्यारे तेमने मने पूछिऊ हो तुम के तुम अहीं सा माटे आवेव चे अने तुसो इच्छे चे तेवो ना सवालना जवाब मां मेका यू प्रभू हुँ काई जानतों नथी के उसा माटे आवेव चे मने खबर पन नथी के मारी इच्छा सूँचे जो आजाओ तो हुँ गणोज गरीब छूँ परन्तु एकनू हुँ कई से कुछूँ के अहीं हुँ मातर रोटला खावा माटे नथी आवेव मातर पेट बरवा माटे नथी आवेव आप्रकारनों सरण जवाब सामणी से स्रियार्विंद प्रसं थयाच ते उस्रियमाता जीने काईउं क्या चोकरों योग माटे तैयारच त्यार बाद गंगा धरन जीने आश्त्रमना कामों मालगाडी देवामावे नाडी खुली गटर साप करवी कउशाडानी सफाई करवी आवा बदा सामानी कामों पन तेमने करवा पड़ता आथा गुजरी चुकेल यादोने ममडावता कंगा धरन जीए कायो के मने आपको आमा आवता कार्यों तो गणाज साधारन आता परणतु स्रियार्विन्दनाची इरणों चिंतन करता करता उन भक्तिनी साथे ते तमाम कार्यों करतो हता काम करवा परत्यनों मारो भाव मातर एकलो जहतो के आश्त्रमनु साधारन काम नई परणतु मारा सद्गूरुने व्यक्तिगतु सेवा करी रहे हो छो मारा सद्गूरु ने उन दिल्थी सेवा करी रहे हो चे दीवस मैना आने वर्षो पसार था गया एक वखत जन्म दीवस ना आउसरे मारे माताजी ने मडवानो था यो प्रेम पुर्वक आसी सापता माताजी ये कईू बोल तारे जन्म दीवस ना प्रसंगे आजे सूझो येच जवाब मामे माताजी ने विनम्रता पुर्वक कईू मा जो आप मने कसू आपवाजी इचता हो तो आप मने आपनी अनिश्री अर्विंद नी चरण रज तेमाज आपना बन्यानू चरणो दक आपो चरण नू रज आपो जड़ापो आभक्ति पुर्ण आगरहनू माताजी ए खराभावती स्विकार करयो पचितो दरेक वर्ष जन्म दी उसना आउसरे मारो आक्रम बनी गयो पचिती चरण रज ने सामाजने धूड मा मेरवी औने चरणो दक ने गंगा जड मा मेरवी राख्वानी मारी एक कायमी आदत बनी गई समय ना सत्वारे स्रीयर्विन सरीर छोडी ने गया माताजी पन ना रया परन्तु कोई पन रिते मारी पास तेम ना चरणरज औने चरणो दक कायम माते रया छे गंगा दरन जिये जणाविँ कि मारा पुजा ना स्थान मा अब बन्ने दूरलब वस्तुओ ने हुराख्तो ओतु आनि पासेज पुजा वेदी पर स्री अर्विन ना बन्ने महाग्रंद लाइफ डिवाईन तेमज सावित्री पन सुषोभित करीने राच्तो ओतु स्री अर्विन और स्रीमाना महा निर्वाण पछी अधिव्य वस्तुओ नि पुजा मारा जिवन नो आधार बनी गया बनेल गनेल बहु न होवाना कारणे बिजू करत पन सुषोभित के सावित्री ने समझी सक्वाने लाइफ मारी बुद्धी पन नहती मारो अभ्यास पन नहतो सद्गुरु चरणों दक साथे नि पुजा मारो नित्य करम बनी गयो साथे साथे आश्रम ना कार्योपन गुरु भक्ति समझी ने उन्नित्य नियमित पूर्वक करतो रहतो हतो एक लिवस पोताना सद्गुरु ना विशयमा विचारता विचारता गेंगा दरन जिनुरदै बराई आवियों छे तेव विचार करवा लागया के सत्तर वर्षनी उमरे आवे हो तो अने आज एसी थी वो अधारे मारी उमर थवा आवी छे परन्त हजु उसुदी कोई विशेस मने अनुभूती थाई नती आ प्रकारनों विचार करता करता तेव पूजा स्थड़े चरण राजाने चरणों दकनी पूजा करता करता प्रार्षना करवा लागया हे अंतरियामी गुरु देव हे जगन माता हुँ तो आपनो अग्णानी बाढ़क्छू अबूद बाढ़क्छू अशिक्षित बाढ़क्छू भणवा गणवानू पन व्योस्तित पने जानतो नथी आपे आपनू जेद दिव्य ग्णान लख्यू छे तेने वहाची पन सकतो नथी हे सर्वसामर्थ प्रभू मने तो आपनी कृपानो भरोशो छे तेमने अबाव भरी दिन भरी प्रार्थना अवीरत चालती रही आँखो माथी अस्त्रू निकत नितरता राया खबर नई क्या सुधिया क्रम चालतो रहो तेमने भानतो त्यारे आवियों के जारे श्री अर्विंद स्वयम मातारी साथे पोताना अतिमान्सिक स्रिरद्वारा तेमनी पासे आव्या चे अतिमान्सिक प्रकास्ती तेमनो कण कण बराई गयू श्री अर्विंदे कृपा करी तेमने अतिमान्सिक जगतनी दिव्य अनुभूतियो प्रदान करी चे पोताना आशंस्मरण नो उप्षाहार जड़ावता गंगा धरण जी कहेचे के मने तो बधुज गुरुचरणों निराज अने जड़ पास्ति प्राप्त थेएँँचे उन बहु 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 सवभाग्य साडी बनी गयोँचे मारु जान दिव्यवधी गयोँचे परमात्म तक्त्वनिमने अनुभूती थेईचे आ सत्य कथा आपना सवना जीवननी पन सत्य कथा बनी सकेचे सत गुरुचरण अने चरणों दक्नों महीमा कैक अनेरो आवोज छे अने तला माटेचे गुरुदेवत मारी जय जय हो गुरुदेवत मारी जय जय हो आत्म निर्मान करतानी जय जय हो आत्म निर्मान कर नारनी जय जय हो व्यक्ति निर्मान करतानी बोलो जय जय हो व्यक्ति निर्मान करतानी बोलो जय जय हो परिवार निर्मान करतानी जाय जाय हो तमद निर्माल करतानी जाय जाय हो राष्ट निर्माल करतानी जाय जाय हो युग निर्माल करतानी बोलो जाय जाय हो सत्य श्वरू पात मारू जया जया हूँ, आनत श्वरू पात मारू जया जया हूँ विचार क्रांगी करतानी जया जया हूँ, विचार क्रांगी करतानी बोलो जया जया हूँ, युग निर्माल करतानी बोलो जया जया हूँ, युग निर्माल करतानी बोलो जया जया हूँ, शुरिश्वरू पात मारू जया जया हूँ, यान श्वरू पात मारू जया जया जाय जाय हो चार्वदेवरू पातमारी जाय जाय हो चार्वदेवरू पातमारी जाय जाय हो चार्वदेवरू पातमारी